नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका इस बुलेटिन में। मैं हूं आपके साथ अवंतिका श्रीवास्तव। रुख करेंगे जबलपुर की सबसे पहले बड़ी खबर का, जहां युवक ने सुसाइड कर लिया। फांसी लगाकर जान दे दी इस व्यक्ति ने। हाथ की नस काटकर दीवार पर सुसाइड नोट लिखा। सुसाइड नोट में अपने भाई से माफी मांगी है और इस बात का जिक्र है कि आठ सौ पिचासी रुपए खर्च हो गए हैं, मुझे माफ कर देना, ये शब्द लिखे गए हैं। गोरा बाजार थाने के कजरवारा गांव का ये पूरा मामला। जांच में पुलिस लगातार जुटी हुई। हैरान कर देने वाला ये केस, क्योंकि महज आठ सौ पिचासी रुपए खर्च करने को लेकर जिक्र सुसाइड नोट में और उसके बाद ये बड़ी घटना। सहयोगी पवन पटेल जुड़ रहे हैं। पवन, विस्तार से जानकारी दीजिए।
जी बिल्कुल, ये घटना कल की है जब युवक ने जो है अपने घर पर फांसी लगा सुसाइड कर लिया, लेकिन उसके पहले उसने हाथ की नस काटी और खून से दीवार पर यह मैसेज लिखा कि आठ सौ पचासी रुपए जो माँ ने दिए थे वो खर्च हो गए, इसलिए भाई मुझे माफ कर देना। इस बात को, इतनी छोटी सी बात को लेकर के युवक ने जो है सुसाइड कर लिया और इस घटना के बाद पूरे क्षेत्र में हड़कंप है। पुलिस ने मामला दर्ज कर शव को पोस्टमार्टम के लिए भिजवाया और वास्तविक कारणों की जांच कर रहे हैं, लेकिन प्राथमिक तौर पर यही माना जा रहा है कि वो पैसे खर्च हो जाने की वजह से आत्मग्लानि में था और इसी वजह से उसने सुसाइड किया।
ठीक है, चलिए अभी देखने वाली बात के खुलासे किस बात को लेकर होता है। बहुत शुक्रिया आपका पवन जानकारी के लिए। और अब रतलाम का जिक्र करेंगे, जहां मारपीट के मामले में कार्रवाई हुई है। आरोपी के घर पर बुलडोजर चला है। घायल बुजुर्ग की कल मौत हो गई थी। नाराज लोगों ने आरोपी के घर के बाहर प्रदर्शन किया। आरोपी सुरेश जाट का घर तोड़ने की मांग उठाई थी। अब प्रशासन ने भी अवैध कब्जे पर बुलडोजर चला दिया है। छह आरोपी अब तक गिरफ्तार हुए हैं, दो अभी भी फरार हैं। कंचनखेड़ी गांव की पूरी घटना हम आपको बता रहे हैं, जिसे लेकर सनसनी फैली हुई है। रतलाम का ये पूरा मामला, बुलडोजर एक्शन जिसकी मांग प्रदर्शन के साथ की गई थी। एक्सक्लूसिव तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कार्रवाई की, उससे पहले प्रदर्शन की भी तस्वीरें आप देखिए। और जिस दौरान कार्रवाई हुई उस दौरान भी बड़ी संख्या में लोग यहां पर पहुंचे। पुलिस बल की तैनाती, छह आरोपी पुलिस गिरफ्त में, दो अब अभी भी फरार हैं। बुजुर्ग की मौत हो गई थी और उसके बाद ये कार्रवाई। सहयोगी सुधीर हमारे साथ जुड़ रहे हैं। सुधीर, विस्तार से इस घटना पर जानकारी और कार्रवाई के दौरान क्या कुछ हुआ ये भी बताइए।
नहीं, ग्यारह दिन पहले का पूरा वाकया है। सत्तर साल के नाथूलाल चौहान हैं जो गांव के ही रहने वाले हैं और कंचनखेड़ी गांव का पूरा मामला है। एक प्रमुख मामला था पुराना मारपीट का, उसमें ये प्रमुख गवाह थे बुजुर्ग, और यही वजह है कि जो आरोपीगण है जिसमें सुरेश जाट जो जनपद के उपाध्यक्ष बताए जाते हैं, उनके परिवारजन और उनके जो परिचित हैं उन सब ने मिलकर इस बुजुर्ग के ऊपर जानलेवा हमला कर दिया था। कल इनकी डेथ हो गई थी, उसके बाद से लगातार हंगामा जारी है और पुलिस पर परिजनों ने साठगांठ के आरोप लगाए हैं और कहा है कि बहुत से जो आरोपी है वो खुला घूम रहे हैं लेकिन पुलिस उन पर कार्रवाई नहीं कर रही है। इसी बात को लेकर परिजन नाराज थे और उन्होंने आज जो है जो आरोपी है उसे घर के बाहर शव को रखा और इसे घर तोड़ने की मांग की। हालांकि प्रशासन ने भी तत्काल कार्रवाई करते हुए जो अवैध निर्माण था उस पर बुलडोजर चलाया है। इस पूरे मामले में छह आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि दो आरोपियों की जो गिरफ्तारी है वो अभी बाकी है। तो कुल मिला के बड़ा हंगामा बीते दो दिनों से देखने को मिला यहाँ पे।
ठीक है ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका सुधीर। और अब बात करेंगे उज्जैन जिले की, जहां पुलिस ने हत्याकांड को सुलझा लिया है। पत्नी ने प्रेमी के साथ मिलकर पति की हत्या की। एक्सीडेंट दर्शाने के लिए शव को वाहन से कुचलवाया गया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में चाकू के घाव पाए गए। पत्नी समेत मामले में चार लोग गिरफ्तार हुए। उज्जैन के नागदा इलाके की पूरी घटना, उज्जैन का जिक्र। पुलिस की तरफ से हत्या की गुत्थी सुलझाई गई है। हत्याकांड का खुलासा पुलिस की तरफ से एक्सीडेंट दर्शाने के लिए शव को वाहन से कुचलवाया भी गया। ऐसे अजय हमारे साथ जुड़ रहे हैं। अजय, क्या कुछ कहा गया है पुलिस की तरफ से मामले पर?
ये देखिए, उज्जैन जिले के नागदा तहसील का मामला है। यहाँ पर सनसनीखेज घटना सामने आई थी, जिसमें एक महिला ने अपने प्रेमी की मदद से पति की चाकू से हत्या कर दी थी। वहीं इस पूरी घटना को एक्सीडेंट दर्शाने के लिए शव को वाहन से कुचलवा दिया था। इसके बाद पुलिस ने जो है शव को पोस्टमार्टम करवाया तो पुलिस को डॉक्टरों के पैनल ने बताया कि जिस तरीके से शव के शरीर पर घाव के निशान मिले हैं तो पुलिस को फिर डाउट हुआ और डाउट के बाद पुलिस ने जब उसकी पत्नी और उसके प्रेमियों को हिरासत में लिया, इसके बाद उनसे पूछताछ की गई तो पूरा घटनाक्रम सामने आ गया। अब फिलहाल पुलिस कुछ ही घंटों में जो है इस पूरी घटना का खुलासा करने जा रही है, क्योंकि चार बजे पुलिस इस पूरी घटना का खुलासा करेगी। और फिलहाल यही है कि जिस तरीके से पत्नी ने अपने प्रेमी के साथ मिलकर पति को मौत के घाट उतारा है, तो इसमें लेकर अब पुलिस और भी कोई सुराग जुटाने में लगी है और जो है आरोपियों से और भी पूछताछ की जा रही है।
हम्म ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अजय।
जी।
और अब खंडवा।